अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Dastarkhwan. आज हम बनाएंगे उड़द दाल की गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। हमने ये 250 ग्राम मैदा ले लिया है और अब हम इसमें डालेंगे one four teaspoon baking soda, one four teaspoon नमक, हाफ tea spoon ajvain, जिसको हम इस तरह से मसल लेंगे, जिससे इसकी खुशबू बहुत ही बेहतरीन आएगी। और हम पाँच table spoon cooking oil मिलाएंगे इसमें मोइन के लिए। इसमें हमें मोइन बहुत अच्छा करना है, नहीं तो कचौड़ियाँ खस्ता नहीं बनती हैं। ये हमने ऑयल डाल लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है और हमें इसे तब तक मिलाना है जब तक ये आपस में मिल ना जाए, एकसार ना हो जाए और इसकी एक मुट्ठी बने। ये देखिए इस तरह से। अगर ये टूटती है तो आपको थोड़ा ऑयल और मिलाने की ज़रूरत है। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका मुलायम डो तैयार करेंगे। टाइट नहीं गूंदना है हमें, बहुत सॉफ्ट डो तैयार करना है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे गीले कपड़े से। ये 60 ग्राम उड़द की दाल है जिसको हमने एक घंटे के लिए भिगा दिया था और इसको हमने पानी निकाल कर इस तरह से ग्राइंड कर लेना है। अब हम कुछ मसाले लेंगे। वन tea spoon saunf, वन tea spoon ज़ीरा, टू tea spoon धनिया, खड़ा धनिया। इनको हम दरदरा पीसेंगे, बारीक नहीं पीसना है इन्हें। और कुछ मसाले हम अलग से ऐड करेंगे बाद में। ये देखिए, ये हमने निकाल लिया है मसालों को। और ये दाल हमने पीस ली, ये भी दरदरी पीसी है। और ये मसाले पीस चुके हम। इसमें हाफ tea spoon लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर मिक्स करेंगे। अब हम एक पैन चढ़ा देंगे मीडियम फ्लेम पर और लगभग वन table spoon oil डालेंगे इसमें। और सारे मसाले ऐड करेंगे। और इसमें हम डालेंगे वन फोर tea spoon हींग। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है कचौड़ियों में। ये देखिए मसाले हमारे हो गए हैं। ये कचौड़ियाँ बहुत अच्छी लगती है बारिश के मौसम में, तो इसका मज़ा दुगना हो जाता है। अब हम ये दाल को मिला देंगे और दाल को भी हम तब तक भूनेंगे जब तक इसका मॉइस्चर ना ख़त्म हो जाए। ये देखिए इस तरह से मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से इसका मॉइस्चर सूखने देंगे। अगर आपकी दाल सूखी हो तो ठीक है, नहीं तो आप इसमें आटा मिलाइए। ये नमक है हाफ टी स्पून, इसको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मॉइस्चर इसका सूखना शुरू हो गया है। हम इसमें मिलाएंगे थ्री टीस्पून आटा। आप चाहें तो बेसन भी मिला लीजिएगा, उसका भी फ्लेवर अच्छा लगता है। ये आटा हम मिलाएंगे इसमें तो जो थोड़ा बहुत दाल का मॉइस्चर है वो भी ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। आप चाहें तो प्याज की कचौरियाँ, आलू की कचौरियाँ किसी की भी बना सकते हैं। ये दाल की कचौड़ियाँ भी बहुत मज़ेदार बनती हैं। अब हम इसमें वन फोर टी स्पून लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन फोर tea spoon हम इसमें काला नमक मिलाएंगे। आप मेरे चैनल को देखते तो हैं, तो सब्सक्राइब भी कीजिए। ये देखिए ये मिक्स हो गया है, दाल भी सूख चुकी है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे।
इस तरह से अब ये ठंडा हो चुका, हम इसमें वन टीस्पून शक्कर मिलाएँगे, पिसी हुई शक्कर, और एक चुटकी खाने वाला सोडा। इससे ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। शक्कर से खट्टा मीठा तीखा टेस्ट आता है। इस तरह से हम मिक्स करेंगे और बेकिंग पाउडर से ये मसाला भी थोड़ा खस्ता हो जाता है। और इसकी हम छोटी छोटी बॉल्स बनाएँगे। अगर आपकी बॉल्स नहीं बन रही हैं तो आप इसमें पानी के छींट मार सकते हैं। पानी के छींटे मार के बॉल्स बनाइए, ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, नहीं कचौड़ियाँ गीली होंगी और क्रिस्पी नहीं बनेंगी। इस तरह से सारी हम बॉल्स बना लेंगे और ये अब हम डो चेक कर लेते हैं। इसको थोड़ा सा हम और मसल लेंगे और इसकी हम छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ेंगे। ये देखिए कितना मुलायम है आटा। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेते हैं और इसको हम हाथ से कटोरी नुमा एक शेप दे देंगे, जिसमें हम ये बॉल की Filling इसमें भरेंगे। ये देखिए सारी बन गई हैं। अब हम इसे इस तरह से बनाएँगे। ये बीच में मोटा रखना हमें, साइड साइड से पतला रखना है। अब हम इसमें Filling भरते हैं। ये देखिए इस तरह से घुमा घुमा के चारों तरफ से हम इसको कवर कर लेंगे, खुला ना रहे ये। और ये जो ऊपर इसके एक्स्ट्रा आटा ये जो बढ़ता है, आप चाहें तो इसको अलग करके आटे में मिला सकते हैं या उसी में दबा दीजिए। और हाथ से इस तरह से घुमा घुमा के हम ये कचौड़ियाँ बना लेंगे। आप चाहें तो इसको बेल भी सकते हैं बिल्कुल हल्के हाथों से। हमने ज़्यादा बड़ी कचौड़ियाँ नहीं बनाई है, ये मीडियम साइज़ की कचौड़ियाँ हैं। आप जैसी चाहें वैसी बनाएं, छोटी बड़ी। सारी कचौड़ियाँ हम इसी तरह से तैयार करेंगे।
ये देखिए, अब एक कढ़ाई चढ़ाइए और इसमें हम ऑयल डालेंगे फ्राई के लिए। और एकदम स्लो फ्लेम पर हमें कचौड़ियों को फ्राई करना है। जिस तरह से हम समोसों को फ्राई करते हैं, कम से कम 10 से 12 मिनट लगता है कचौड़ियों को फ्राई करने में। आप चाहें तो इकट्ठा कर सकते हैं या थोड़ी थोड़ी करके फ्राई करिए, एकदम मंद आंच पर। और कुछ देर बाद इसको पलटिए, फ़ौरन नहीं पलटना है। और इसको इसी तरह से होने देना है। ये उलट पुलट कर ये देखिए कलर कितना बढ़िया आया है, सुनहरा कलर। और कचौरियाँ हमारी फूली भी हैं और बहुत खस्ता कचौरियाँ बनी हैं। ये Filling देखिए इसकी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें।